तो हलो आई वरियों, मैसल विरेन और आज हम लोग बात करेंगे कि किस तरीके से AI और थोड़ी से जुगार से आप ऐसे होरिजोंटल वीडियो को इस तरीके की वर्टिकल वीडियो में कनवर्ट कर सकते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे कि आपको किन-किन चीजों का ध्यान रखना है तो पहली चीज जो वीडियो आप कनवर्ट कर रहे हैं वो बिल्कुल स्टेबल होना चीए और ट्राइपोड पे सूट के अवा होना चीए सेकेंड वीडियो में बोडी का कोई भी पार्ट कट नहीं होना चीए जैसे मेडियम शोट होते हैं तो वो इस वीडियो में काम नहीं करेंगे तो अब बात करेंगे कि आपको कौन-कौन से सॉफ्टेर के नीड होगी तो पहला हम यूज करेंगे प्रीमियर प्रो जो हम PC में यूज करेंगे दूसरा हम यूज करेंगे फूटो लिप जो हम फोन में यूज करेंगे तो सबसे पहले जैसे आपको दिख रहोगा कि मैंने एक वर्टिकल टाइम लाइन यहाँ पे बना दिया है अगर यह option नहीं दिखता है तो आप plus पे click करके इस option को यहाँ पे drag कर सकते हैं अब next step के लिए हम इस photo को अपने phone में transfer कर लेंगे तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे photo leave application open कर लेंगे उसके बाद edit photos में जाके हम लोग photos को select कर लेंगे तो यह जो photo है जो हमने import की थी अब हमें इसे crop कर देना है और इसके उपर और नीचे के जो black bar हैं उसे हमें हटा देना है तो हमने उपर और नीचे के black bar हटा दिये हैं अब हम लोग जाएंगे AI expand feature पे और हम लोग जाएंगे 9-16 पे और उसके बाद इस arrow पे आपको click कर देना है तो कुछी देर बाद AI के मदद से यह एप ऊपर और नीचे के खाली पार्ट को fill कर देगी तो हमें तीन option यहां पे मिल गए हैं जो आप किसी भी application की मदद से हील करके हटा सकते हैं अब हम लोग इसको प्रीमिर में import करते हैं और आते हैं next step पे तो यह वो photo थी जिसे मैंने import किया था और इसे मैंने डाल दिया है प्रीमिर को की timeline पे आपको दिख रहोगा इसे थोड़ा stretch कर देते हैं उसके बाद आपको कर देना है इसे set to frame size अब आप देखेंगे कि यह हमने still photo add कर दी है वीडियो की layer के ऊपर अब हम एक चूटा सा step follow करना है जो है masking तो हम जाएंगे effect control में उसके बाद यहाँ पर आपको opacity का feature मिलेगा जिसमें से आपको यह arrow वाला part select करना है और आपको इसको mask कर देना है यहाँ से लेके जो जो पहले वीडियो का part था उसके उपर आप एक बार के लिए rough masking बना देंगे और अब आपको इसे invert कर देना है तो जैसे हमें नीचे यहाँ पर black bar दिख रही है तो हम हमारे mask को थोड़ा उपर कर लेंगे अब हमें हलका सा इसका फैदर बढ़ा देना है तो यह हमारा horizontal video convert हो चुका है vertical video में तो यह हमने एक basic सा example लिया था आप इस तरीके से अलग लग video generate कर सकते हैं जैसे मैंने पहले कुछ video generate के थे तो हम आपको दिखा देता हूँ तो जैसे यह है इसका before और यह है इसका after उसके बाद हमने यह वीडियो generate किया था तो इसमें यह है इसका before और यह है इसका after तो इस सेम वीडियो को पहले मैंने vertical video में convert किया था बट मैंने इस पे थोड़ा ज्यादा spend किया था तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ तो यह आपको दिख रहा होगा, तो इसमें मैंने यह किया है कि मैंने उपर sky भी add-on कर दिया है और उसका reflection भी मैंने वाटर में डाल दिया है, तो यह simple सा तरीका था जिसमें AI के जुगार से आप अपने horizontal वीडियो को vertical वीडियो में convert कर सकते हैं, तो हाँ एक ओर चीज मैंने एक छूटी सी community बनाई है वाटसप पे तो आप भी travel करते हैं और आपको travel वीडियो बनाना पसंद है, तो आप उस community को जोइन कर सकते हैं, वहाँ पे मैं नहीनी चीजे शेर करता रहूंगा, और मेरे assets भी मैं वहाँ पे डालता रहूंगा, जैसे फ हूंगा।